दवश्कार दर्शको मैं आरेशक मुत्री आप सबका स्वागत करता हूँ दर्शको आज हम बात करेंगे तुलार रासी फल मार्च 2023 के बारे में मार्च का महीना तुलार रासी बालों के लिए कैसा रहेगा कौन कौन से ग्रहों का रासी परवर्तन होगा ग्रहों के रासी परवर्तन से कौन से शित्रों में क्या बदलाव देखने को मिलेगा हम बात करेंगे आपके संपून शित्रों के बारे में जैसे मार्च के महीने में आपका स्वास्त कैसा रहेगा मार्च के महीने में धन की स्थिती कैसी रहेगी छोटे भाई बहिनों के साथ संबंध कैसे रहेंगे, माता के साथ संबंध कैसे रहेंगे, भूमी, भवन, प्रापर्टी, माकान, वाहन के बारे में भी जानेंगे, आपकी सिक्षा के बारे में जानेंगे, संतान के बारे में जानेंगे, मार्च के महिना प्रेम विवाह के लि मार्च के महिने में कोई छोटी मुटी दुरगटना के योग तो नहीं बन रहे है, ससुराल पक्स से संबंद कैसे रहेंगे, भाग आपका कैसा रहेगा, भाग साथ देगा या नहीं देगा, नौकरी की क्या इस्तिती रहेगी, व्यापार के लिए समय कैसा रहेगा, कितना होगा, आएके कैसे जहरिया बनेंगे, साथ इसाथ ब्या की क्या इस्तिती रहेगी, क्या नुक्सान हो सकता है, क्या सावधानी अकना होगा, सभी छित्रों के बारे में हम विस्तार से जानेंगे, तो आईए जानते हैं, सबसे पहले यह समझे, यह पलादेश चंदर रासी पर आधारित है, नाम रासी के आधार पर भी आप जान सकते हो, तो आईए सबसे पहले हम मार्च के महीने में ग्रहों की स्तिती के बारे में बात करें, मार्च के महीने में चार ग्रहों का रासी परवर्तन होगा, सूर का रासी परवर्तन पंदरा तारिक को होगा, जो कि वि तो मंगल 13 तारिक से मिथुन रासी में गोचर करेंगे लेकिन 13 तारिक के पहले ब्रशब रासी में अश्टम भाव में गोचर करेंगे और 13 तारिक के बाद भाग के भाव में मिथुन रासी में इसके बाद सुक्र की यदि बात करें तो सुक्र जो है बारा तारिक से मेस रासी में गोचर करेंगे लेकिन बारा तारिक के पहले मीन रासी में छटे भाव में गोचर करेंगे और बारा मार्ज के बाद मेस रासी में राहू के साथ सप्तम भाव में गोचर करेंगे शुक्र के बारे में बात किया अब बात करेंगे बुद्ध के बारे में तो बुद्ध जो है सोला तारिक से मीन रासी में गोचर करेंगे और सोला तारिक के पहले कुम्भरासी में पंचम भाउ में गोचर करेंगे 16 तारीक के बाद 20 रासी में sixth बाउ में गोचर करेंगे तो यह ग्रहो के रासी पर वर्तन है लगन में केतिविराजबानस धन भाउ खाली है पराक्रम भाउ खाली है चौथा भाउ भी आपका खाली है पंचम भाव में सूर, बुद्ध, सनी के इस्तिती रहेगी, गुरु और शुक्र की इस्तिती रहेगी आपके छटे भाव में, राहु आपके सब्तम भाव में, अश्तम भाव में मंगल, भाग भाव खाली आपका रहेगा, कर्म भाव खाली रहेगा, लाव भाव खाली तो सबसे पहले हम बात करेंगे रासी के स्वामी के बारे में, हम बात कर रहे हैं तुला रासी बालों के बारे में और तुला रासी के स्वामी होते हैं शुक्र, शुक्र का गोचर लगने शुकर के छटे भाव में गोचर कर रहे हैं, शुकर के पात दो रासिया हैं, साथ जब गोचर करे तो यह विपरीत परवतन राज योग बनता है लेकिन जब लगनेश छटए भाव में, आथवे भाव में और बारहवे भाव में गोचर करे तो इसे लगन दोस्त कहते हैं और यह सुब नहीं माना जाता है। लेकिन शुक्र के यहाँ पर इस्तिती ऐसी नहीं है, क्योंकि शुक्र यहाँ पर उच्छे रासी में गोचर कर रहे हैं, और छटे बाव में अच्छे परणाम देते हैं, साथ इसाथ यह विपरीत परवर्तन राज योग बना रहे हैं, इस करण से कोई भी ऐसी बड़ी लिखने को आपको नहीं मिलेगी, स्वास्त आपका बहुत अच्छा रहेगा, रोगों को दूर करने का काम यहाँ पर सुक्र करेंगे, रेडों को समाप करने का काम करेंगे, कमपटीशन में सफलता दिलाने का काम करेंगे, साथ इसाथ गुप्त धन भी देने का काम करेंगे तो कि ये अश्टम भाव की भी मालिक हैं, वही सुक्र की जो है सब्तम द्रश्टी आपके विदेश भाव में होगी, तो विदेश से जुरी हुई यात्राइं आप कर सकते हैं, विदेश भ्रमन करने के लिए जा सकते हैं, नोकरी के लिए जा सकते हैं, व्यापार के लिए जा सकते हैं, खर्च हो सकता है आपका धन विदेश जाने में, यात्राओं में या धार्मे किस्त्रों में जाने में आपका धन खर्च हो सकता है, यह स्थितिया यहां पर बन रही हैं। वहीं लगन भाव में केतु विराज माने थोगा सा भ्रमित करने का काम करेंगे और उग्रवादी बनाने का काम करेंगे जंदिवाजी में कोई काम आपको नहीं करना है इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है बात करें आपके धन भाव की मालिक के बारे में धन भाव की मालिक बनते हैं मंगल और मंगल आपके सप्तम भाव के भी मालिक है दो भाव की मालिक है मंगल के पाद दो रासिया होती है मेस रासी और ब्रश्चिक रासी मंगल का गोचर अश्टम भाव में हो रहा है ये अच्छ यहाँ पर ठीक नहीं रहने वाली है, चोड़ चपेट लगने की भी संभावनाई बनी रहेंगी, लेकिन यह मंगल गोचर कब तक करेंगे, 13 तरीक तक, 13 मार्च तक करेंगे, तो 13 मार्च तक आपको थोड़ा सा सावधार रहनी की जिरुरत है, वानी पर थोड़ा सा कंट्रोल करना है, हाला कि मंगल की दृष्टी, सब्तम दृष्टी धन भाव में पढ़ रही है, और धन भाव मंगल का ही भाव है, इस करण से मंगल अपने भाव को खराब नहीं करेंगे, लेकिन फिर भी वानी का ये भाव है, और वानी के भाव में मंगल की दृष्टी हो, तो यहा खर्चे बहुत ही कम करना है, अच्छी जग आप धन खर्च करने सी जब मंगल 15 मार्च के बाद भाद भाव में आएगा, जब अर्षास लाव देने का काम करेंगे। बल प्राक्रम में ब्रद्धी करने का काम करेंगे देश बिदेश की यात्राओं के योग बनाने का काम करेंगे तो बहुत सारे छित्रों में मंगल आपको लाव देने का काम करेंगे लेकिन अश्टम भाव में मंगल का गूचर अच्छा नहीं माना जाता है इस चीज़ का ग्लत तरीके से भी आप लाब कमा सकती हो, कमीशन का क्रसकते हो, एजेंटका क्रसकते हो या अन्य तरीके से दो नंबर का क्रसकते हो ऐसी संभावनाय मंंगल यहां पर बना रहे हैं वही मंगल की सब्तम द्रश्टी धन भाव में धन खर्ज कराने का काम करेंगे और अश्टम द्रश्टी पराक्रम भाव में बल पराक्रम में मेहनत करवाने का काम भी ये मंगल करने बाले हैं तो इस कारे से तेरा थारिक तक फुरा सा ध्यान रखें, तेरा थारिक के बाद मंगल आपको जवर्दस लाब देने का काम करेंगे, जब मंगल आपके भात भाव में आएंगे, तो सब्तम द्रश्टी पढ़ेगी आपके पराक्रम भाव में, पराक्रम में प्रद्धी करने का काम करेंगे और अश्टम द्रश्टी पड़ेगी आपके चोथे भाव में चोथा भाव होता है भूमी का भवन का प्रापर्टी का माकान का वाहन का तो भूमी भवन प्रापर्टी माकान के योग बनेगे तो आप खरीश सकते हो क्रय विक्रय कर सकते हो निर्मान कर सकते हो कु गुरु छटे बा में विराज्मान वैसे तो गुरु का घोचर चटे बाव में अच्छा नहीं माना जाता है लेकिन यह स्वारासी में है औरकोई विग्र photographs में हो तो वह बुरा परणाम नहीं देता स्वित ना जाता है पर अप्राक्रम के मालिक है बलihा करने का काम करेंगे साथ इसाथ छटे भाव के मालिक है तो छटे भाव से हम देखते हैं रोग के बारे में, रिण के बारे में, सत्रों के बारे में, कंपटीशन के बारे में, कलह के बारे में, कर्ज के बारे में, तो रोग रिण सत्रों को समाप्त करने का काम करेंगे, competition में सफलता दिलाने का काम करेंगे साथ इसाथ यहाँ पर शुक्र भी विराजमान है शुक्र उच्चरासी में दोनु ही ग्रह यहाँ पर अच्चे हैं तो नोकरी के लिए यह आप तलास में है यह नई नोकरी आप जोयन करना चाहते हैं तो समय आपके लिए बढ़िया रहेगा इसमें कोई संसर्वाली बात नहीं है गुरू की पंचम दरश्टी आपके नोकरी के छेत्र में व्यापार के छेत्र में कर्म के छेत्र में पढ़ेगी तो नोकरी में प्रमोशन दिलाने का काम भी कर सकते हैं नौकरी में सेलरी ब्रद्धी का भी काम कर सकते हैं, जहां पर आप ट्रांसपर चाहते हैं, संभावना है कि वहां पर आपको ट्रांसपर ही मिल सकता है, साथ ही साथ जो है आपके व्यापारों में ब्रद्धी करने का काम करेंगे, वही गुरू की जो है सब्तम दरश्टी कि धन भाव में होगी तो धन की इस्तिती को बनाने का काम करेंगे धन की जो इस्तिती है वो बरकरार रहेगी और यहां पर गुरू आपको धन के लिए सपोर्ट करने का काम करेंगे लेकिन खर्चों का आपको मिशेश रूप से ध्यान रखना होगा तो गुरू आपको जबर् सब्सक्राइब निए अपनी ही रासी में विराजमान है कुम्ब रासी में इस कारण से जो है सनी पंचम भाव में तुला रासी बालू के लिए यह जवर्दस लाव देने का काम करेंगे लेकिन सनी अब अस्त चल रहे हैं और सनी पांच मार्ज के बाद उद्धे हो जाएंगे तो जवर्दस लाव देने का काम करेंगे ये भी काफी अच्छी इस्तिति यहाँ पर बन रहे हैं सनी आपके मालिक है भूमी भवन प्रापर्टी के मालिक है तो भूमी भवन प्रापर्टी माकान की योग बनेंगे और माता का सुख भी आपको मिलेगा साथ इसाथ पंचम भाव की मालिक है तो सिक्षा के लिए समय अच्छा रहेगा संतान के लिए समय अच्छा रहेगा और प्रेम विवाह के लिए भी समय आपका अच्छा रहने वाला है लेकिन वैवाहिक जीवन में हलकी फुल की समस्या देखने को मिलेगी तो कि सनी की दरश्टी तीसरी दरश बींग से ज्ञादा प्रेयास करना पड़ सकता है और कहीं है खर्चे भी आपको विशेश रूपक्या कलने क्यों दे करें बाते हैं जो हमने आपको आपको जवर्दस लाब देने का काम करेंगे मंगल आपके सब्तम भाव के मालिक है और मंगल यदि सब्तम भाव के मालिक है तो वैवाहिक जीवन के मालिक है अश्टम भाव में गूचर कर रहे है दामपत्य जीवन में थोड़ा सा ध्यान रखने की आपको विसेश जरूरत है क्योंकि मंगल अश्टम भाव में, मृत्तु के भाव में गोचर कर रहे हैं, ये सुब नहीं है, मन मुटाव की इस्तिती बनी रहेगी, क्योंकि सनी की भी तीसरी द्रिश्टी पढ़ी रही है, तो कहीं ने कहीं पत्नी के साथ सम्मंद खराब हो सकते हैं, इस चीज़ का आपक विराजमान है, जो कि आपको कन्फ्यूज करेंगे, सक पैदा करेंगे, और उससे विबाद हो सकता है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, अश्टम भाव के मालिक सुक्र हैं, ससुराल पक्षे के संबंदों की बात करें, तो विप्रीत परवर्तन राज यूद में है, तो ससुराल पक्ष के संबंद आपकी बढ़िया रहेंगे, गुप्ट धन्वी प्रदान करने का काम यहाँ पर शुक्र करेंगे, शुक्र का रासी परवर्तन हो जाएगा, बारा तारीक को यह मेश रासी में चले जाएंगे, और शुक्र का गोचर सप्तम भाव में अच्छ नहीं माना जाता है, यह भी चीज है यहाँ पर सप्तम भाव में शुक्र का गोचर अच्छा नहीं माना जाता है, तो यहाँ पर दामपत्य जीवन को ले करके हलकी पुलकी मनमुटाव के स्थिति बन सकती है, इस चीज का आपको ध्यान रखना है, साथ इसाथ राहू योग बन सकते हैं इसलिए आपको थोड़ा सा सतर्क रहना होगा और वो आपको नुक्सान दायक रहेगा इस चीज का भी आपको विश्य शुरुपते ध्यान देना है भागेश आपके बनते हैं बुद्ध और बुद्ध का गोचर है पंचम में नबम पंचम योग है बिदेश जाना चाहते हैं तो समय बढ़िया है बिल्कुल जा सकते हैं ग्रेन कार्ट के लिए अपलाई करना चाहते हैं तो बिल्कुल कर सकते हैं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है उच्छे शिक्षा के योग भी बनेगे संतान के योग भी बनेगे प्रेम विवाय में सफल करने का काम करेंगे दसंभाव के मालक चंद्रमा है और चंद्रमा का फला दे संभाव नहीं होता है लेकिन गुरू के द्रश्टी पढ़ रही है इसलिए आपका नौकरी और व्यापार की स्थिति आपके बहुत अच्छी रहेगी इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है कोई यहाँ पर नुक्सान के सिति नहीं है लाव के मालक आपके सूर है पंचम भाव में गोचर कर रहे हैं लाव होगा आयमे ब्रद्दी होगी इसमें कोई संसय वाली बात नहीं है तो कि सूर अपनी रासी को देख रहे है 15 तारिक तक 15 मार्च तक तो मन की एक्षाओं को पूरा करने का काम करेंगे आपके आउसकताओं को पूरा करने का काम करेंगे और लाव देने का काम करेंगे 15 तारिक के बाद जब सूर छटे भाव में आएंगे तो और अच्छे पढ़ाम देने का काम करेंगे नौकरी के लिए सरकारी नौकरी के लिए जबर्दस्र योग बनाएं कि बुद्ध जो है आपके पंचम भाव में बहुत अच्छे पढ़ाम देने का काम करेंगे लेकिन ये 16 तारिक तक पंचम भाव में रहेंगे उसके बाद ये चले जाएंगे छटे भाव में 16 मार्ज के बाद जब जाएंगे तो यहाँ पर नीच के हो जाएंगे लेकिन आपको कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है दोनों ही भाव में बुद्ध आपको अच्छे पढ़ाम देने का काम करेंगे लेकिन आपको उपाय करना है शुक्र का क्योंकि शुक्र जब सप्तम भाव में कोचर करेंगे 12 मार्ज के बाद तो हल्की फुलकी स्वास में समस्या भी देने का काम करेंगे और दामपत्य जीवन में समस्या पैदा करने का काम करेंगे इसलिए आपको शुक्र का जो है चप करना है और इस तरी वर्ग को हमेशा आपको प्रसन रखना है उनके साथ विवाद नहीं करना है और कोई भी ऐसी हरकत नहीं करना है जिससे इस तरी बरगों को किसी भी प्रकार का नुकसान हो या वो परेशान हो तो इस चीज का आपको विश्चेश रूप से ध्यान रखना है और यदि देखा जाए तो तोलार रासी बालों के लिए मार्च का महिना सांदार है इसमें कोई संसाय वाली बात नहीं है कापी अच्छी सिती है हर सारे छेतरों में आपको लाब देखने को मिलेगा तो दर्सको आज बस इतना ही धन्यवाद यदि आप अपनी कुंडली का विशलेशन घर बैठे करवाना चाहते हैं तो दिये गए वाट्सेप नमबर से संबर्क करें साधारन फीज जमा करके आप अपनी कुंडली का विशलेशन फोन के माध्यम से घर बैठे ही करवा सकते हैं और जान सकते हैं अपने भूत, और वर्तमान के बारे में धन्यवाद WhatsApp नमबर 9479